हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है और आज इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ वन भर्ती परीक्षा से संबंधित एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देखने वाले दोस्तों। दोस्तों आप यहाँ पे पद का नाम देख रहे हैं वन रक्षक यानी कि फॉरेस्ट गार्ड, और यहाँ पे जो संख्या बताई जा रही है वो है दो सौ इक्यानवे यानी कि टू नाइन्टी वन पद है यहाँ पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी देखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि जो भी अपडेट्स मैं चैनल पर डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो खबर आप अभी देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, ये दैनिक भास्कर के 19 अप्रैल 2020 के अंक में छपा हुआ है। यहाँ आप देख रहे होंगे कि दो सौ इक्यानवे वन रक्षकों की सीधी भर्ती जल्द शुरू होगी प्रक्रिया, हर जिले में तैनाती। तो यहाँ नीचे आके देखते हैं, देखिए दिया है कि पिछले कई समय से वन विभाग में एक साथ दो सौ इक्यानवे वन रक्षकों की सीधी भर्ती की योजना तैयार की गई थी। इस प्रस्ताव को वित्त विभाग की मंजूरी मिल गई है। विभाग ने राज्य के सभी जिलों में इन वन रक्षकों की तैनाती करने का फैसला कर लिया है। इसलिए जिलेवार कहाँ कितने पदों की नियुक्ति की जाएगी इसकी भी जानकारी दी गई है। भर्ती प्रक्रिया वन मंडल स्तर पर रोस्टर के हिसाब से वर्गवार खाली जगहों के आधार पर किया जाएगा। सबसे ज़्यादा वन रक्षकों की भर्ती दुर्ग में 76 और उसके बाद बिलासपुर में 60 पदों पर भर्ती होगी। विभाग ने छह अलग अलग सर्किल में इन वन रक्षकों की भर्ती का प्लान बनाया है। प्रधान मुख्य वन संरक्षक कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार अभी सभी सर्किल में खाली पदों की जानकारी के अनुसार दो सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती की जानी है। इसके लिए विभाग की ओर से जल्द ही एक विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसमें खाली पदों के लिए आवेदन कैसे करना है और वन रक्षकों के लिए शारीरिक और शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, इस इसकी जानकारी भी दी जाएगी। विज्ञापन के आधार पर ही युवाओं को आवेदन करना है। आवेदन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। खाली पदों के लिए आवेदन करने की फीस अभी तय नहीं की गई है, इसकी विज्ञापन पर जानकारी सारी दी जाएगी। आवेदकों को ऑनलाइन आवेदन के साथ ही शुल्क भुगतान की सुविधा भी सभी तरह से यानी कि ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरह की जानकारी दी जाएगी ताकि दूरस्थ क्षेत्रों के आवेदकों को आवेदन करने में कोई परेशानी ना हो। तो यहाँ पे मुख्य रूप से यही जानकारी दी गई है और आगे की जानकारी जो है हम एक पीडीएफ जो वायरल हुआ है उस पर देख लेते हैं। चलिए दोस्तों अब हम इस नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। यहाँ पर विषय दिया गया है वन रक्षक के रिक्त पदों पर भर्ती के संबंध में। आगे देखिए मेन मेन पॉइंट्स देखते हैं। दिया गया है कि प्राप्त अनुमति अनुसार आपके वन मंडल में रिक्तता के आधार पर दर्शाया अनुसार रिक्त पदों पर सीधी भर्ती की कार्रवाई आपके द्वारा की जाएगी। आगे देखिए, रिक्त पदों पर भर्ती की कार्रवाई वन मंडल स्तर पर संधारित रोस्टर पंजी के आधार पर वर्गवार रिक्तता के आधार पर की जाएगी।
तो दोस्तों यहाँ पे मुख्य रूप से हमको ये देखने को मिलता है कि यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत डिटेल्ड वे में नहीं दी गई हैं, जैसे कि भर्ती प्रक्रिया, आवेदन प्रक्रिया और शैक्षणिक योग्यता जो है इसके बारे में बहुत डिटेल्ड जानकारी कुछ यहाँ पर नहीं दी गई है। तो शायद विभाग इसके बाद इससे संबंधित डिटेल्ड जानकारी निकालेगी। तो जब भी इसका कोई ऑफिशियल जानकारी मुझे मिलेगा उसका अपडेट मैं अपने चैनल पर ज़रूर डाल दूंगा। इसके बाद दोस्तों आगे देखिए, अलग-अलग फॉरेस्ट सर्कल में कितने कितने पद निर्धारित किए गए हैं इनकी जानकारी दी गई है। पहला देख लीजिए दुर्ग फॉरेस्ट सर्कल, इस पर जो कुल चार वन मंडल हैं इस पर कुल मिलाकर छिहत्तर पद निर्धारित किए गए हैं। अगला आ जाएगा जगदलपुर, इसमें जो अलग-अलग वन मंडल है इसमें कुल मिलाकर पैंतीस पद निर्धारित किए गए हैं। सरगुजा में आ जाइए, यहाँ पर अलग-अलग वन मंडलों में कुल मिलाकर पचास पद निर्धारित किए गए हैं। रायपुर फॉरेस्ट सर्कल देख लीजिए, इसके अलग-अलग वन मंडलों में कुल मिलाकर पैंतीस पद निर्धारित किए गए हैं। कांकेर में आ जाइए, इसके अलग-अलग वन मंडलों में कुल मिलाकर पैंतीस पद निर्धारित किए गए हैं। और लास्ट बिलासपुर में आ जाइए, इसके अलग-अलग वन मंडलों में कुल मिलाकर साठ पद निर्धारित किए गए हैं। और जो महायोग है यानी कि टोटल दो सौ इक्यानवे पदों का बनता है यहाँ पे। इसके अलावा दोस्तों लास्ट में आप देख सकते हैं कि अलग-अलग वर्ग जैसे कि S C, S T, O B C और जनरल के लिए कितने कितने पद निर्धारित किए गए हैं इसके बारे में कोई डिटेल जानकारी हमको इस नोटिफिकेशन से नहीं मिलता है। लेकिन लास्ट में एक टिप ज़रूर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि महिला आरक्षण वर्गवार तीस प्रतिशत निर्धारित किया गया है। और सेकंड पॉइंट देखिए, भूतपूर्व सैनिक आरक्षण वर्गवार दस प्रतिशत निर्धारित किया गया है। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से इस भर्ती प्रक्रिया से संबंधित मैंने कुछ जानकारी देने की आपको कोशिश की है और मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.